नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से यूटूब चेनल दनवलग डिश्टेशन पर है दोस्तो हमारे एक सब्सक्राइबर मामरा जांगिर ने जानना चाहा है कि रेल्वे में यार्ड रिमोडलिंग का क्या मतलब होता है क्योंकि रेल्वे यार्ड रिमोडलिंग की वज़े से बहुत सी ट्रेनों को केंसल कर देता है या उनके रूट को डाइवर्ट कर देता है तो दोस्तो आज की वीडियो में हम समझेंगे कि यार्ड रिमोडलिंग का क्या मतलब होता है दोस्तों आपने देखा होगा कि कोई भी ट्रेन रेलवे स्टेशन पे रुखती है और उस स्टेशन पे जितने भी प्लेटफरम होते हैं उन्हें रेलवे का याड बोला जाता है मतलब कि उस याड में ही ट्रेने रुखती है और याड रिमोडलिंग का मतलब होता है उस याड में ही कुछ फेर बदल करना या बदलाव करना मतलब उसको रिमोडल करना मान लो कि किसी रेल्वे स्टेशन पे पांच प्लेट फरम है और उसमें फिर बदल करके वहाँ पर दो प्लेटफरम और बढ़ा दिये जाएं यानि कि टोटल साथ प्लेटफरम किये जाएं तो उसे याड रिव मोडलिंग बोलेंगे इसके लिए दोस्तों करना क्या होगा कि जहां से मान लिए दो रेल्वे लाइन है और वो पांच रेल्वे लाइन में प्लेटफरम पर आकर बंट रही थी अब उसको साथ रेल्वे लाइन में माटना है इसके लिए वहाँ दो रेल्वे ट्रेक्स को और बढ़ाना पड़ेगा और उसके साथ साथ वहाँ के पॉइंट्स क्रोस ओवर इन सभी को भी बढ़ाना पड़ेगा और पूरे ट्रेक्स में मोडिफिकेशन करना पड़ेगा इसके साथ साथ पूरे RRI Penal है जहां से पूरे ट्रेनों के ट्रेक बदले जाते हैं में भी फिर बदल किया जाएगा तो इन सब कामों के लिए वहाँ याड रिमोड लिंग की जाती है दोस्तों वीडियो से आपको समझ में आ गया है कि यार रिमोड लिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेट करके जुरूर बताएं और वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक वे सेर करना नहीं भूले और चैनल पर पहली बार आया है तो करपैकर की चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर से दबा ले ताकि चैनल पर आने वाले नए वीडियो को नाटिपिकेशन आप तक पहुंशता रहे तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद